नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं NEXT9NEWS। इन दिनों यूपी की सियासत में काफ़ी ज़्यादा हलचल मची हुई है। वजह है एक लोकसभा और दो विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव। दरअसल आपको बता दें कि मैनपुरी लोकसभा और रामपुर और खतौली सीट पर उपचुनाव होने को जा रहे हैं। 5 दिसंबर को इन तीनों ही सीटों पर मतदान होंगे और 8 दिसंबर को नतीजे सामने आएंगे। और इन चुनाव के लिए सपा और बीजेपी के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। भारतीय जनता पार्टी ने दावा कर दिया है कि इन तीनों ही सीटों पर कमल ही खिलेगा, लेकिन साल 1996 से लेकर अब तक समाजवादी पार्टी मैनपुरी सीट पर कब्जा करने में यहां पर लगातार आगे नजर आई है। जी हां, सपा संरक्षक वरिष्ठ नेता mulayam singh yadav ने इस सीट पर कई बार जीत हासिल की और अब सपा प्रमुख akhilesh yadav अपने पिता की विरासत को बचाने के लिए अपनी पत्नी dimple yadav को प्रत्याशी के तौर पर आगे कर चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रघुराज सिंह शाक्य को उम्मीदवार बनाया गया है। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर तगड़ी भिड़ंत देखने को मिल रही है दोनों ही उम्मीदवारों के बीच। दावे यहाँ पर दोनों ही पार्टियों की तरफ से किए जा रहे हैं। जहां एक तरफ akhilesh yadav इन चुनाव में जीत हासिल करने के लिए अपने चाचा shivpal singh yadav को मना चुके हैं, वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो mulayam singh yadav जी के बड़े भाई अभय राम यादव जी भी अब मैदान में आ चुके हैं। स्टार प्रचारक के तौर पर अभय राम यादव भी इस वक्त मैदान में हैं, जिन्होंने राजनीति में कभी कदम तक नहीं रखा। आपको बता दें, अभयराम यादव के बेटे हैं धर्मेंद्र यादव, वहीं प्रोफेसर राम गोपाल यादव और वहीं दूसरी ही तरफ तेज प्रताप सिंह यादव भी चुनाव प्रचार करते हुए देखे जा रहे हैं। लेकिन इसी बीच देखा जाए तो परिवार के कई सदस्य लगातार आगे बढ़ रहे हैं। आपको बता दें कि ना सिर्फ प्रसपा प्रमुख shivpal singh yadav अपनी बहू डिंपल के लिए आगे आए हैं, बल्कि उनके बेटे प्रदेश अध्यक्ष आदित्य यादव भी। आदित्य यादव के साथ साथ उनकी मां यानी कि sarla yadav भी अब डिंपल के समर्थन में है। दरअसल आपको बता दें, जब नामांकन पत्र दाखिल करने के लिए मैनपुरी के कलेक्ट्रेट पहुंची थी dimple yadav, उस वक्त mulayam singh yadav जी के छोटे भाई राजपाल यादव ने दावा किया कि shivpal yadav बेशक नहीं आ पाए हैं क्योंकि उनकी तबीयत खराब थी, लखनऊ में उनका इलाज चल रहा है इस वजह से, लेकिन shivpal yadav अपनी बहू के साथ हैं, वहीं उनके बेटे आदित्य भी, और आदित्य जल्द ही आ ही जाएंगे। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने कहा कि उनकी पत्नी sarla yadav भी उनके साथ हैं। बात करेंगे यहाँ पर dimple yadav और sarla yadav के बारे में। आज mulayam singh yadav और उनकी जो पत्नी रही साधना गुप्ता जी, जो हमारे बीच नहीं है। साधना गुप्ता जी के साथ भी बेहतरीन बॉन्ड देखने को मिलता था dimple yadav का, लेकिन अब अपने ससुर जी के चले जाने के बाद dimple yadav जिस तरीके से shivpal yadav के साथ बेहतरीन बॉन्ड शेयर करती हुई नजर आ रही है। shivpal yadav ने बताया कि फ़ोन पर बातचीत की डिंपल ने उनसे और उन्होंने कहा कि चुनाव साथ में लड़नी है, उन्हें मनाया भी, लेकिन उन्होंने कहा कि गड़बड़ हुई akhilesh yadav की तरफ से तो जिम्मेदार तुम रहोगी। तो ऐसे में देखा जाए dimple yadav यहां पर लगातार उनके साथ हैं। वहीं यहां पर अब बात आती है sarla yadav और dimple yadav के बारे में, तो दोनों के बीच बेहतरीन बॉन्ड है। जी हां, आपको बता दें कि dimple yadav sarla yadav के साथ बहुत ही कम देखी गई हैं, लेकिन जो तमाम तस्वीरें हैं जो आप देख रहे होंगे हमारी स्क्रीन पर, इन तस्वीरों से साफ तौर पर जाहिर होता है कि डिंपल अपनी चाची जो सास हैं उनके साथ बेहतरीन बॉन्ड शेयर करती हैं। यानी कि ये तमाम तस्वीरें जाहिर करती हैं और sarla yadav कहीं ना कहीं dimple yadav के साथ हैं। बेशक दोनों को साथ में नहीं देखा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर तमाम तस्वीरें और बेहतरीन रिश्ते जाहिर करते हैं कि दोनों के बीच बॉन्ड कितना प्यारा है। जब साधना गुप्ता इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई, जब mulayam singh yadav इस दुनिया को अलविदा कहकर चले गए, उस वक्त sarla yadav डिंपल अखिलेश का सहारा बनी रही, वहीं प्रतीक और अपर्णा का भी। और इस तरह से देखा जाए तो यहाँ पर बेहतरीन बॉन्ड देखने को मिलता है। मालूम हो कि sarla yadav अंकुर पेट्रोलियम दत्तावली के स्वामी और अंकुर राइस गौरापुरा व विंकी इंडस्ट्रीज की डायरेक्टर हैं और वह राजनीति से हटकर अपनी अलग पहचान बना रखी हैं। बीती पिछली रिपोर्ट में हमने आपको ये तमाम जानकारियां दी ही थी, लेकिन देखा जाए तो sarla yadav राजनीति से दूर हटकर डिंपल के समर्थन में हैं। बेशक वह चुनाव प्रचार करती हुई नजर ना आई हो, लेकिन दोनों के बीच का रिश्ता बहुत ही प्यारा है। मालूम हो कि mulayam singh yadav जी की पहली पत्नी मालती देवी साल 2003 में इस दुनिया को अलविदा कहकर चली गई, लेकिन अब यहाँ पर उनकी जो सास हैं sarla yadav, उनके साथ उनका प्यारा बॉन्ड है और इन चारों ही बच्चों को, mulayam singh yadav जी के चारों ही बच्चों को, यानी कि दो बेटे दो बहुओं को वह सहारा देती हुई नजर आ रही है। इस तरह से देखा जाए तो यादव कुनबा हमेशा ही यहाँ पर अपने रिश्तों को लेकर मिसाल देने में कामयाब रहा है। हमारी इस रिपोर्ट में इतना ही। देखना दिलचस्प होगा कि 8 दिसंबर के दिन आखिरकार जीत किसकी होगी। आपकी क्या कुछ राय है, या बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में।